हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी gosht ki tahari बनाने की रेसिपी, जो बनाने में जितनी आसान है उतनी ही टेस्टी बनके तैयार होती है। सबका दिल खुश करने वाली gosht ki tahari, बहुत ही खुशबूदार tahari बनाएंगे हम आज। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड में शेयर भी कर दीजिएगा। तो चले जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो tahari बनाने के लिए सबसे पहले हमें चावल की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पर नया चावल लिया है और नए चावल में जब आप tahari बनाते हैं तो बहुत ही अच्छी और बहुत ही लजीज जायकेदार tahari बनके तैयार होती है। तो ये हमारे घर का चावल है और हमारा खेत भी है, तो हमने अपने ही खेत के चावल का इस्तेमाल किया है ये tahari बनाने के लिए। तो एक किलोग्राम मैंने gosht ले लिया है बड़े का। आप tahari बनाने के लिए चिकन, मटन या फिर किसी भी चीज़ का gosht इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तो gosht को मैंने खूब अच्छी तरीके से धो के कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया था। लौंग, इलायची, तेज़पात, अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज डालकर एक कप पानी डालकर इसको रख देंगे। दो तीन सीटी लगा देंगे ताकि गल जाए। एक टीस्पून नमक भी ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हमें पका लेना है ताकि हमारा gosht गल जाए। यहाँ पर दो बड़े साइज़ के मैंने टमाटर और प्याज कट करके रखे हुए हैं मसाला भूनने के लिए। अदरक लहसुन का पेस्ट और हरे मिर्च का पेस्ट लिया है। कुछ खड़े मसाले लिए हैं, एक टीस्पून ज़ीरा, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर, लौंग, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, तेज़पात और एक कप सरसों के तेल को गरम कर लेंगे। उसमें प्याज को हमें फ्राई कर लेना है। प्याज का कलर जब चेंज हो जाएगा इसमें हम खड़े मसाले ऐड कर देंगे, दो तेज़पात और थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा। इसमें हमें ये हरे मिर्च का पेस्ट ऐड कर देना है और थोड़ा सा इसमें हमें ऐड करना है अदरक लहसुन का पेस्ट। तो दो टीस्पून हमने अदरक लहसुन के पेस्ट का इस्तेमाल किया है, तो वो हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और तीन से चार मिनट तक हमें भूनना है ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चा स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। आप हरे मिर्च के पेस्ट के बजाय आप यहाँ पर हरे मिर्च को कट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने खूब अच्छी तरीके से भून लिया है। टमाटर भी ऐड कर देंगे, दो टीस्पून नमक ऐड करेंगे ताकि टमाटर अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। तो मीडियम फ्लेम पर टमाटर को हमें सॉफ्ट कर लेना है। कुछ पाउडर मसाले लेने हैं, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून इसमें लेंगे हम garam masala powder. और ये सारे गरम मसाले पाउडर हमें gosht में इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर हमने प्याज को और टमाटर को सॉफ्ट कर लिया है और ये पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर हमें मसालों को खूब अच्छी तरीके से भून लेना है। बस तीन से चार मिनट तक इसको भूनेंगे ताकि हमारा मसाला खूब भून जाए और मज़ेदार खुशबू भी आने लगे। तो यहाँ पर हमने एक कप के करीब हरा मटर का इस्तेमाल किया है। जब आप tahari भी बनाएं या फिर पुलाव बनाएं तो हरा मटर का इस्तेमाल करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पर gosht भी हमारा गल चुका है, तो इसको यखनी से अलहदा कर लेंगे gosht को और सारे gosht को हमें मसालों के साथ भूनना है। तो इसमें सारे gosht हम डाल देंगे और मसाले के साथ चार से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर भूनेंगे ताकि मसाला और gosht एक जान हो जाए। तो लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक हमने मसाले को gosht के साथ भून लिया है। जब ये खूब अच्छी तरीके से भून जाए तो हमने यखनी जो अलग करके रखा हुआ था वो हम सारे यखनी इसमें ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पर यखनी हम इसमें डाल देंगे। तो एक किलोग्राम हमने गोश्त लिया है, एक किलोग्राम इसके साथ हमें चावल का भी इस्तेमाल करना है। तो अगर चावल को हमें मेजरमेंट करना है, नापना है तो हमने चार कप चावल लिया है तो इसमें आठ कप के करीब पानी का इस्तेमाल करना है। तो हमने पूरा यखनी और पानी मिलाकर आठ कप पानी इसमें हमने ऐड कर दिया है और इसको हमें अच्छी तरीके से पकाना है ताकि इसमें एक उबाल आ जाए। जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तब इसमें हमें चावल ऐड कर देना है। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो आप दो किलोग्राम में आठ कप के करीब चावल लें तो आठ के बजाय सोलह कप पानी ऐड करें। तो यहाँ पर पानी हमने इसको खूब अच्छी तरीके से खौला लिया है, इसमें हमें चावल ऐड कर देना है। तो चावल ऐड करने के बाद इसको मीडियम फ्लेम पर हमें चार से पाँच मिनट तक ढक के पकाना है ताकि खूब अच्छी तरीके से हमारा चावल गल जाए। और जब आप मेरे टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करेंगे तो बेहतरीन आपकी ये tahari बनके तैयार होगी। तो यहाँ पर हमने इसको ढक के चार से पाँच मिनट तक पका लिया, आप देख सकते हैं पानी भी थोड़ा सा कम हो चुका है। और बस इसी पॉइंट में हमें इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड कर देना है और ढक के इसको थोड़ा देर के लिए छोड़ देना है और गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि इसको हमने अच्छी तरीके से पका लिया है। चमचे से थोड़ा सा tahari को नीचे ऊपर कर देंगे, थोड़ा सा इसमें से भाप निकल जाएगा, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, तब इसको हम सर्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बेहतरीन हमारा ये gosht ka pulao, gosht ki tahari बनके तैयार हो चुकी है। और ये हमारी खुशबूदार tahari बनके रेडी है। आप इसको सर्व करें। इसको आप डिनर में, लंच में किसी भी टाइम बना के रेडी कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई मेहमान आए तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी है और इसको बनाना भी बेहद आसान है। आप इस रेसिपी को मटन या चिकन में भी ट्राई कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान, बहुत ही चटपटा और लाजवाब खुशबूदार ये हमारी gosht ki tahari बनके तैयार हो गई है। मैंने ये रेसिपी अपनी एक सब्सक्राइबर की फरमाइश पे बनाया है। वो रहने वाली हैं पंजाब की और उन्होंने मुझे कमेंट किया कि आप ये gosht ki tahari की रेसिपी ज़रूर बनाएं, मुझे बहुत पसंद है। वो मेरी रेगुलर वीडियो को वॉच करती हैं। अगर आपको भी मेरी कोई रेसिपी अगर पसंद आई है तो मुझे कमेंट में बताएं, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। और मुझे ये भी कमेंट करें कि आप ये मेरी वीडियो कहाँ से वॉच कर रहे हैं, मुझे जान के बहुत ही खुशी होगी। और रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और फैमिली फ्रेंड में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हमेशा की तरह एक नई रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए और मुझे सपोर्ट करिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।